Hello everyone, once again welcome back to our YouTube channel nursing notes. और आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Hypernatremia के बारे में। यह रिलेटेड है Fluid and Electrolyte Imbalance से रिगार्डिंग, ठीक है। यह unit medical and surgical nursing से रिलेटेड है, जो GNM nursing and BSc nursing दोनों स्टूडेंट के लिए है। इसके अंदर हम इसकी डेफिनेशन, इसके कॉजेज एंड इसके साइन एंड सिम्टम के बारे में हम इसके अंदर स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे। It is defined as increased sodium level in blood above 145 mEq per litre. यहाँ पर आपको EMI, ठीक है, EMI आपको दिखाई दे रहा है। तो ये जहाँ पे भी आपको ये दिखाई देगा, किसी भी वर्ड के पीछे यदि EMI जुड़ा हुआ है तो वो रिलेटेड है ब्लड से, ठीक है, ब्लड से रिलेटेड है। तो ये भी हमारा हुआ ब्लड से related. It is define as increased sodium level. जो सोडियम का जो लेवल है वो कहाँ पर ब्लड में इंक्रीज हो जाएगा 145 से अबव, ठीक है। तो ये इसकी नॉर्मल डेफिनेशन हो गई। नेक्स्ट कॉजेज, इसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं कि सोडियम का लेवल हमारे ब्लड में किस कारण से हमारे शरीर में बढ़ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहला है high diet of salt, salt का ज़्यादा यूज़ करने पे। सेकेंड है रीनल फेलियर, जो रीनल डिजीज़ है, ठीक है, किडनी से रिलेटेड जो भी डिजीज़ है उसकी वजह से। थर्ड वन बर्न्स, कोई भी जल गया है, ठीक है, कोई भी पार्ट जल गया उसकी वजह से भी कभी-कभी क्या है सोडियम का लेवल बढ़ जाता है। नेक्स्ट है एक्सेसिव स्वेटिंग, ठीक है, ज़्यादा स्वेटिंग की वजह से। यूज ऑफ हाइपरटोनिक सलाइन, जैसे कि नॉर्मल सलाइन, ठीक है, एनएस एंड डीएनएस, तो ये क्या है, दोनों क्या है, हाइपरटोनिक सलाइन है। नेक्स्ट इनएडिक्वेट वाटर इंटेक, और क्या है, इनएडिक्वेट वाटर इंटेक की वजह से होगा। Heat stroke, diarrhoea and diabetes mellitus की वजह से भी क्या है, सोडियम का लेवल हमारे शरीर में बढ़ सकता है, ठीक है। अब इसकी बात करेंगे साइन एंड सिम्टम की, कि इसके क्या-क्या साइन एंड सिम्टम हो सकते हैं। हम मिक्स दोनों चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला है नोजिया, सेकेंड वन है वोमिटिंग, ठीक है, थर्ड वन है ओलिगोयूरिया, फिर फोर्थ एडिमा, फिफ्थ है weakness, next dry of mouth and hypertension, ठीक है। ये इसके साइन एंड सिम्टम हो गए। एंड लास्ट वन है हार्ट डिजीज। नेक्स्ट है डायग्नोस्टिक टेस्ट। इसके अंदर कौन-कौन से टेस्ट या इन्वेस्टिगेशन करेंगे, तो सबसे पहला है हिस्ट्री कलेक्शन, हम उसकी हिस्ट्री कलेक्शन करेंगे। सेकेंड वन है फिजिकल एग्जामिनेशन, थर्ड वन है blood test and fourth one है यूरिन टेस्ट, ठीक है। ब्लड टेस्ट में हम सारे ब्लड टेस्ट करेंगे, यूरिन टेस्ट में उसके सभी यूरिन जो एग्जामिनेशन होगा वो हम उसके अंदर करेंगे।
तो ये था diagnostic test. And last, second last one है मेडिकल मैनेजमेंट। मेडिकल मैनेजमेंट में क्या है, ड्रग, डायूरेटिक ड्रग देंगे, जैसे कि frusemide and fluid, D five fluid हम इसको प्रोवाइड करेंगे। तो ये क्या है, मेडिकल इसका मैनेजमेंट हो गया। नेक्स्ट हमारा इंपॉर्टेंट मोटो है Nursing Management. कहीं पे भी आपको एग्जाम में लिखना है, चाहे कोई भी डिजीज़ हो, आपने उसका सब लिख दिया है, जैसे कि डेफिनेशन लिख दी, कॉजेस लिख दिया, साइन एंड सिम्टम लिख दिए, डायग्नोस्टिक टेस्ट लिख दिया and medical and surgical management भी लिख दिया आपने। लेकिन यदि आपने Nursing Management नहीं लिखा तो वो आपको एग्जाम में सही से नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। आपने सिलेबस भी देखा होगा जिसके अंदर nursing management of patient with इस तरीके से क्या है सिलेबस है। तो हमको Nursing Management, हमारा जो मेन मोटो है Nursing Management, हमको हर क्या डिजीज़ में लिखना है और सभी डिजीज़ में कैसे एक ही तरह से क्या है लिख सकते हैं, उसकी भी वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर फर्स्ट पॉइंट है डिक्रीज थ्रस्ट और excessive administration of salt solution और impaired secretion of sodium and water, ठीक है। इसके अंदर क्या है, उसकी थ्रस्ट एंड एक्सेसिव जो एडमिनिस्ट्रेशन है साल्ट का, उसको हम क्या है कम करेंगे, ठीक है। Next, don't use N S and D N S जो स्लाइन है, ठीक है, हाइपरटोनिक जो सॉल्यूशन है वो हम इसके अंदर प्रोवाइड नहीं करेंगे। तो ये हमारे क्या है दो इसके अंदर Nursing Management हो गए। और भी क्या है मैनेजमेंट है, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप उनसे रिगार्डिंग वो इसके अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। तो ये था Hypernatremia के बारे में। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और अपने क्लासमेट के साथ भी शेयर करें। हम और भी मेडिकल एंड सर्जिकल नर्सिंग से रिलेटेड टॉपिक पे क्लासेस लाते रहेंगे। Thank you.